हाँ, so we are discussing our third chapter of English Glimpses of Past और हम पहुँच गये हैं 7th topic, page number 42, that is the sparks, okay, from 1855 to 1857, 2 साल का spark, मतलब dissatisfaction तो हो गया है, कि यार बहुत हो गया है, इन लोग का यह हो, और फिर लास्ट में वो बन्दा बोल भी दिया है, कि रिक मारी बातों से अब कुछ नहीं होगा, कुछ action लेना पड तो फिर चालो हो रहा है, देखो, taxes continue to ruin the peasants, मतलब taxes तो बढ़ते ही गए, बढ़ते ही गए और ruin the peasants, peasants मतलब farmers, तो उनकी loot चलती रही, In Bengal, these santhals who had lost their lands under new land rules became desperate, मतलब वो santhals, santhals meaning क्या, a member of a large native group living mainly in eastern India, मतलब eastern India में रहने वाले एक ऐसे group, particular type of group, कि वो इंडिया में रह रहे और particular region को ही follow कर रहे है, मतलब region से ही आते है, member of a large native group living mainly in eastern India, मतलब 1855 को वो लोग ने rebellion कर दिया, मतलब rebellion मतलब क्या revolt कर दिया, के oppose करना शुरू कर दिया गया, नहीं चले गए जो करना है कर लो अब हम तुम बोलोगे वैसा नहीं करेंगे, revolt कर दिया, मतलब लोग इतना परेशान हो गए, इतना परेशान हो गए के अपनी land ले लिए, पैसे ले लिए अभी, वैसे भी मरी जाएंगे, खाये पीने बिना, इस चाहिए के इनको मार के मरते है, तो रिवल्ट कर दिया, और पूरे उनको मारने लगे, जहां ब्रिटिशर्स दिखे, वहां मार डालो, जितने कम होगे उतना अच्छा है, ऐसे, लाइक देट, अभी देखे, इस कंटेंट वाज ग्र्यूविंग इन इस इंडिया कंपनी आर्मी टू, मतलब इस इंडिया कं इस इंडियन तो थे ही, तो वहां पर भी यह पार्शियालिटी थी, क्या था, दिवाइट सोलजर्स गैट्स यूज पे, मैंशन्स तू लिव इन और सर्वंट्स, तो मतलब जो वाइट आर्मी मैं थे, उनको बहुत ज्यादा पैसे मिलते थे, बहुत ही ज्यादा, यूज इस घ्यादान का है, बढ़े-बढ़े हमारे बिजनेश मैं, Обणी का है, औके मिःतल का है, ऊपके मितल का है, वह है न, कौन सा मितल? आर्के मितल, औो के मितल, वह बड़-बड़ा ग्रूब है, तो बिजनेसमैं है, मुम्बई के हूए, तो ये मैंशन, ये अपना सामने वा होते हैं, जो white soldier होते हैं उनके पास, while we get a pittance and slow promotions, pittance मतलब क्या tiny payment और slow promotion मतलब वो उपर नहीं जा सकते, जैसे आर्मी में क्या होता है कि जितना उपर जाओगे उतनी salary high गोंगे, तो उपर भी नहीं जा सकते और payment भी बहुत ही कम है, तो यह बंदा क्या बोल रहा है, कि अंग्रेज जो है, वो हमें order कर रहा है, cross the sea, मतलब एक sea को cross करने के लिए बोल रहा है, तो क्यों का आउस कर लिए बोल रहे है, क्योंकि जो ब्रिटिश आर्मी है, वो तो पूरे इंडिया में सब जगे लड़ रही होगी, तो जहां-जहां लडाई हो रही है, जहां ब्रिटिश अपना support दे रही है, वहां पर तो पूरी आर्मी जानी चाहिए, तो ब्रिटिश प्रिटिश आर्मी के साथ साथ ये इंडियन पीपल भी जाएंगे तो बोल रहे हैं कि ये लोग हमें जबर जस्ती ओशन क्रॉस करवा रहे हैं जो हम इतने सालों से फोलो कर रहे हैं हमारे रिलीजियन मतलब ये तो रॉंग बिलीफ ही थी लेकिन बोलोग भी ऐसा सोचते कि हम उसमें ऑगल पंडे थी ये फोलोग हमेशा एसी टोपी पढ़ने थी अफ़ उसमें एसेी रेड कलर के कप्ड़े होते हैं और जैसे इसे तोपी होते है जैसे तो देखो we must drive out the Ingres को हमें अंगरीज को निकालना ही पढ़ेगा सेपोई मंगल पंडे एटेक्ड दी एडजस्टन्ट ओफ हीज रेजाइमेंट एंड वाज एक्जीकुटेड तो जो हमारे मंगल पंडे थे सेपोई मतलब क्या इंडियन सोलजर्स एंप्लोईड विदिन यूरोपियन मिलिट्री मतलब हमारा सॉलजर जो उनकी मिलिट्री में काम कर रहा है उसको क्या बोलते है सेपोई तो वैसे ही एक थे मंगल पंडे तो मंगल पंडे ने अपनी बाजुवाली रेजिमेंट में हमला कर दिया, कि एक सब क्या हो रहा है, तुम लोग तो मतलब हमें ही मार रहे हो, यह कर रहे हो, वो कर रहे हो, तो उन्होंने चालू कर दिया, मतलब उन्होंने अपने उनिफॉर्म निकाल दिया, तो अपने कपड़े ऐसे फार दिया, जो मिलेटरी का उनिफॉर्म होता है, वो निकाल दिया, few English men had care to understand the Indian customs or the people's mind, मतलब ऐसे थोड़े लोग थे, जो Indian people को समझते थे और उनका जो customs, customs मतलब जो पहले की, जो क्या बोलते हैं, पहले की जो beliefs होती है, वो समझने वाले customs, यहां हमने adjustment दिखा, मतलब a military officer who acts as an administrative assistant to a senior officer, ओके यह wording का meaning है, के adjustment, तो यह Mangal Pandya ने इस पर हमला कर दिया था, administration official पर हमला कर दिया था, तो यह बोल रहे हैं, देखो, ओ proud Brahmin soldiers, do you know, यह इसने, यह है न, यह अंग्रेज ही है, लेकिन वो बता रहा है, ओ proud Brahmin soldiers, do you know that grease on the bullet you have to bite is made from the fat of cows and pigs, मतलब यह यह लोग है, जो Indian के customs को, belief को मानते थे, support करते थे, Englishman, Englishman लेकिन थोड़ा बहुत समझते थे, हमदर्द, humanity थी, के अरे भाई लोग, महान, Brahmin लोग, तुमें पता हैं, के जो grease, गोली मारने में कितना टायम लगता था, पहले इसे गोली डालो, फिर ऐसे ऐसे करके मारो, तो वह आगे जाये ही, फिर जाके तो ने ऐसे एक बुलेट छोड़ सकते हैं, बहुत महनुत्वाला काम था बोली माल रहा है, और उसके पहले भी वह जो बुलेट होती है, वह ऐसे बड़ी होती है, तो उसको ऐसे दाथ से टोड़ना परता है, थोड़ा हमारा दाथ में जो हम तो उसका misuse भी हो सकता है और उसका जो गंड पाउडर है उसमें moisture लग जाता है तो वो नहीं कर सकते थे तो इन्होंने क्या किया के बताया ऐसे कोई अच्छे वाले थे allivi fun बता है Tumma weekly क्या है यह जो fat है यह तुम थोड़ रहेो ना वह स्मस्शुण का और फीग के fat में से तो यह बोल रहा है देखो हम उट यह बोलाए को ना तो माता है ऊके और वो गाई की fat सचर्व में से बन रहा है तो च्छॉड हो गया जो मुस्लिम है घुट रहा है पापी बना दिया क्योंकि जैसे हमारे लिए गाई है जैसे हिंदू के लिए गाई जितना पवित्र माना जाता है वैसे मुस्लिम्स के लिए पीग बहुत ज्यादा Holy माना जाता है Pig yes तो दुनिया में कुछ भी खा लेंगे लेकिन Pig नहीं खाये तो जैसे हमारी लिए गाईम आता है वो लोग ऐसे Pig की पूजा तो नहीं करते लेकिन हमें Holy माना जाता है मतब Pig का अगर मास खाया तो वो Haram माना जाता है Haram जैसे दारू पीना हराम है मुसलिम में, इसलाम में लिखा हुआ है जनरल ही नहीं पीते जो पक्के होते हैं पक्के मुसलमान, वो नहीं पीते तो वैसे ही पीग होता है तो वो सब कुछ खा लेंगे गाई, कुटा, सब कुछ खा लेंगे cat लेकिन कभी pig नहीं खाएंगे तब ऐसा साथ इनका क्या विलेश में का नहीं वो उनका कुछ नहीं वो लोग बस खाओ खाओ पेट भर के खाओ ऐसा चलो Soon chapatis were sent from village to village to tell the people that their emperor would want their services मतलब अभी हमने reward शूरू कर दिया कैसे हमने information भेजी तो कबूतर भेज नहीं सकते थे तो हमारी services क्या थी chapatis बेचना मतलब ऐसे chapati का ऐसे थपा और उसके अंदर एक चित लिखी होती जिसमें लिखा होता था के तुमारे राजा को तुमारे जरूरत है your emperor needs you तुमारे जरूरत है तुम आओ जुड़ो अपि यह जो movement चल रही है कांतिकारी movement चल रही है revolution उसको support करो yes all my village man will be ready तो मतलब यह एक village man को मतलब village का ऐसे सरदार है सरपंच है the head है उसको बता दिया फिर वोला कि हाँ मेरे एक गां के लोग साब कुछ हो जाएगा ऐसे यह देखो similarly lotus flower circulated among the Indian soldiers मतलब जो Indian soldiers थे उनके अंदर lotus flower support किया गया lotus flower में कितने ज़्याद है leaves निकल गया है उसके leaves के नीचे बीच में ऐसे चीट डालके सबको ऐसे support में lotus flower दिया गया है तो ऐसे ही pass किया गया और पता कर दिया गया है कि चलो अभी time आ गया है बहुत हो गया है इनका तो death to the foreigner मतलब बस अब तो मारी डाल रहा है अंग्रेसों को अमारी भास आती थी नहीं आती थी हिंदी आती थी हिंदी बहुत जादा आती थी तो सब दूसरी दूसरी जनरली कोई नहीं आती थी तो सब दूसरी वर्सां बात क्यों रहती थी कौन से दूसरी वर्सां संस्कृत है ऐसी उनको आती नहीं थी तो कैसे बात करे थी उनको खुट करे थी अरे उनको इंग्रीश आती थी थी ना अचा नहीं सब जो इंग्रूस्तान में जो रहते थे वो लोग क्यों नहीं बात कर रहा है अच्छा हाँ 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 हमारे लोगों को भी संस्कृत इतना आता नहीं था सही में इतना सब कुछ भूल गया ऐसे वो जो पंडित and all है उनके बेटे है उनका फैमेली है उनको संस्कृत आता था बाकी सब को नहीं आता था लोगों मतलब मासीज पूरे के पूरे ग्रूप वो अल्डी फोक्स विल है और तुम सारे जो मिलेटरी मैन है आर्मी मैन है उनको हम सपोर्ट करेंगे और सपोर्ट के साथ साथ शेल्टर भी देंगे तुम्हें छुपना हो तो छुप जाना लेकिन बस अभी ख़दं करोंगर तो अभी लास्ट पोशन सुरू हुआ रिवल्ट इन 1857 हां मतलब रिवल्ट मतलब ऐसे लास्ट मतलब उनका लास्ट मतलब क्लाइमेक शुड़ हो ऐसे ओके तो वायलेंट आउटब्रेक एट मीरट तो वायलेंट मंगल पांडे वाला जो हुआ था वो यही है ओके ना यूपी में है वहां पर एक आउटब्रेक हुआ मतलब जहां पर भी दिखे मारो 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 बस मार डाले यहां लोग पहुँच गए देखो इस सैपोई मार्ट स्प्रेट डेली मतलब जितने भी सैपोई थे मतलब अभी हमने देखा ना जो हमारे सोलजर्स जो यूरोपियन अर्मी में थे वो सैपोई मंगल पांडे जैसे तो वो सारे ही खटा होके देली चले गए लॉव अवर एंपरर बाहदूर्शा मतलब जो बाहदूर्शा जो किंग थे ओके डेली में जो किंग थे उनको बुला के आप लॉऌं गलिव मतलब जिंदाबाद जिंदाबाद का मैं लोंग लेव, लोंग लिव, लोंग लेव, हिंदुस्तान गिस टान्दाबार तो उसके । य। एफिन लॉalles लॉंग ल Kevin तोल्ग लीव स सब्धय करने आ गए। हाला भाया भी कॉर्ट सब्सक्राइब लॉजकि का बाधर्म। policies okay and they were sore okay बहुत ही ज्यादा लोग जो landlord से उनकी भी जमीन चली गई okay and they were sore sore मतलब क्या distress sad and angry मतलब वो लोग भी sad and angry थे कौन landlord जो बड़े-बड़े जमीन दार होते थे जिनके पाद बहुत ज्यादा जमीन थी वो भी taxes पे करने हैं के और यह सब rules and regulations land policy and all ऐसे different different बना दिया था अंग्रेज ने तो वो follow करते करते बहुत ही ज्यादा sad थे और depressed भी थे दुखी थे unhappy okay so the white man's rule must end अब वो लोग भी मानने लगे थे कि अभी बस बहुत हो गया British का rule अब बन दोना चीए yes we will help you तो सब लोगों ने बोल दिया हाँ हम भी मदद करेंगे मतलब अभी कोई पीछे नहीं हट रहा था पहले क्या हो रहा था चालू कहां से हुआ था हमारे ही हमारे ही किएंगे एक दूसरे को jealousy कर रहे थे के लड़ो यह लड़ो बोले हम नहीं जीत पाएंगे चलो Britishers का help लेते है और फिर उनको हरा देंगे तो अंदर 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 जैले सकी वज़े से Britishers आ गये थे अंदर और अभी वापस इखटा हो गये है Britishers के सामने Now the last topic is the fight for the freedom 1857 जो मंगल पांडे ने शुरू की थी वो सब जगे बढ़ने लगी That is many former ruler like begum hasrat mahal of Lucknow were bitter okay मतलब the white man has taken away my kingdom तो ऐसे बहुत सारे लोग थे ओके जैसे के यह है former ruler like begum hasrat जो begum hasrat थे लखनव के ruler okay Muslims okay लखनव हां ममे जो ने देखो क्या था के जो लखनव है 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 वो सब जगे Muslims राज ही था पहले सही ओके डेली है okay कानपूर राज है ने चाहिए ने राज है ने चाहिए ने राज है यहाँ है वैसे तो वहां के जो प्रिंसेस थे that is the white उन्होंने भी बुला के हमारा सारा ही kingdom ले लिया है उन्होंने हमारा kingdom तो हम भी join करेंगे the joined the upsurge against the foreigner मतलब वो जो upsurge upsurge मतलब क्या rise मतलब जो उनकी मतलब जागो जागो लोग जागो भाई लोग ऐसे है कि यह लोग ने हमें पूरे हमारी लाइक भी खिलाब जो बगावत शुरू हुए है ओके अंग्रेज हो के खिलाब वो हम भी support करेंगे हम भी बर्बाद कर दी अब भी तो जागो ऐसे मतलब इतना जबर्जस्त हुआ कि जो भी उन्होंने यह 70 years 80 years तक oppressed किया है वो सब कुछ अभी वापस करने का time आ गया है इसलिए वो लोग गए नाव अजिमुला खान टोल टू टात्या टोपे अजिमुला खान आये और टात्या टोपे को बताया कि वी शुड हैव पेश्वा नाना साहेव एज ओर लीडर इन दिस war of independence तो अजिमुला खान टात्या टोपे को बताया के हमें ये freedom fight जो करनी है, independence करना है हमें तो ये war of independence में हमें जो हमारे नाना साहिब पेश्वा है उनको मराठा के kingdom के वो राजा है तो उनको हमें अपना राजा, अपना leader चुनना चाहिए The patriots pounced upon the British and fought pitched battles all over the North India तो जो भी देशबग देशबदे, pounced मतलब bounce back, ऐसे मारना bounce जैसे होता है वैसे pounce, pounced मतलब अचानक से ऐसे आना उपर तो pounced upon the British, मतलब अचानक से British और उस पे हुमला कर दिया and fought pitched battles all over the North India, pitched battles मतलब violent confrontation involving large number of people मतलब एक साथ ही अचानक से सब लोग आ गए और एकदम violent war कर दी, मतलब डाइरेक्ट मार, ऐसा नहीं कि सिर्फ हराना है, पकड़ के ले जाना है और वो करना है, मार ही डालना है, violent, okay war कर दी थी, पूरे के पूरे North India में 80 year old cooner Singh of Bihar received a bullet in his wrist, मतलब ये फोटोग्राफ से हमें क्या बताया जा रहा है, कि ये जो 80 year old के cooner Singh है, मतलब ऐसा नहीं कि सिर्फ यंग यंग लोग जा रहे हैं, कि 25, 30, 40 साल के लोग ही जा रहे हैं, मतलब बच्चे, औरते, बुढे, सब लोग जा रहे हैं, क्यों ये लाइफ भी चले गए, ओके, तो इतना ज्यादा हो गया, इसलिए ये दिखा रहे हैं, कि इतने बड़े-बड़े लोग भी, इतने एजेड लोग भी इसमें शामिल है, मतलब वो बता रहे हैं, उनके हाथ में जो गोली लगी है, तो गोली में भी जहर होता है, ओके, जहर हो जेहर तो होता ही है, वो थो काम करता ही है, बड़ वो कहा लगी है, उसके उपर e supplier है, कि इतना जल्दी मरेंगे जोंड़े लगए, दो इतना जल्दी नी होगा लेकिन वह वहाँं पाइट कर दिया है कि मतलब हमारा में सारे ही झैल के पास सबकुछ खाना पीना सब पोर अगर टाच हो गया है मतलब मज़े यहां से मेरी बंत घुवा इन पास हो गई तो कुछ कुछ नहीं हो खु outras बट वेन्स को टच नहीं हुआ वेन्स एक pipeline जो है वो ब्रेकेज नहीं हुई तो problem कम है बचा जा सकता है लेकिन वेन्स में ऐसे गई यहां पर तो भी तो same blood निकलेगा लेकिन वो blood अब complete नहीं रहा वो यहां पर break हो गही न लाइन continuous blood निकलता रहेगा और जो पास होगा वो भी unpured होगा poison वाला होगा तो वो बोल रहे हैं अपना ऐसे ही मरते मरते उन्होंने लड़ा और अपना जो हाथ है वो offerings में के मदर गंगा अभी मैं यह मेरी last offering है मतलत वहां के ही है बिहार के तो गंगा वहां पूरे नौर्थ इंडिया इंडिया में इंडिया में गंगा जी को बहुत ही पावन माना गया है बहुत ही भूली माना गया है बोल रहे है कि यह मेरी last offering है आपके लिए ओके तो वो 80 years old कुवर सी भी अपनी offerings दे रहे थे मतलब उससे यह बताय जा रहा है कि कोई भी मतलब इसमें से बाहर नहीं था सभ नहीं लोग यह बहुत रहे थें okay so this is all about the glimpses of past मतलब हमारा ऐसा past कि हमारे ही थोड़ी misunderstanding, हमारे kings की सारी misunderstanding and all के कारण यह सब हुआ okay वो लोग business करने आये, उन्होंने देख लिया कि हमारे अंदर अंदर थोड़ा अच्छा नहीं बन रहा है, jealousy है और तो उन्होंने उसका फा दिमाग वाले थे तो लॉंग टम का सोचा हमारे लोग छोटी स्वाट शाइटेड थे वो लोग फार साइटेड थे तीपु सुल्टान है टात्या तूपए है कई-कई लोग ऐसे थे यह हमारे रानी लक्समबै का फोटो भी आगे यहां पे दिखाया गया है तो बहुत चारे ऐसे लोग थे जो हो ऐसे मंगल पंडे है तो बहुत चारे लोगों की वज़े से मतलब हम आगे बढ़ पाएं बट हुआ क्या कि उन्होंने मतलब पूरा इंडिया कवर कर लिया और फिर उनको वापस भेजते भेजते कितने साल हो गया और 1947 में 100% हो गया उसस परते जा रहे हैं तो यह था हमारा ग्लिम्सिस ऑफ दी समझ में आया बहुत ही ऐसे देखने में ऐसे लगे कि यह फोटोग्राफ फोटोग्राफ है लेकिन बहुत ही ज्यादा इंफर्मेटिव और डीप चैप्टर है समझने वाला चैप्टर है एक्जाम पॉइंट और वै कि क्या फाइदा है ऐसा पड़ा हो जिससे कुछ फाइदा मिले अभी अकबर ने आखे यह किया हुमायू ने यह किया अंग्रेज्व ने यह किया उससे अभी की जनरेशन को क्या फाइदा है लेकिन थोड़ा बहुत नॉलेज होना चीए हम उनके डीप में जाते कि वो पाकिस्तान चाइना वो लोग हमारे पर एटक कर रहे है थोड़ा portion ले रहे तो हम हाँ नहीं बोल दे रहे है कि हाँ आई तुम्हारा रहे हो छोड नहीं दे रहे है क्यूं क्यूंकि यह mentality बनने में टाइम लगा है यह हमारा पार्ट है इंडिया का पार्ट है नए तो थोड पुक्ति हैना ग़्रेश में एसे एक साथ है कि तो कि यह को सम typically अधिक स्टमार, फिर वहास कंगे है नौला है? आफ विले और में उसक्राने वन नौला में मेंडिया गुलाम नॉली मै। किसी का स्लेव ना बने इसलिए हमें थोड़ी हमारी हिस्ट्री पता होनी चीए कि कोई फॉरेनर आके हम पे यह हमारी फैमेली समझो यह फैमेली मतलब इंडिया है और फैमेली का कोई बाहर का आके कोई ऐसे हमें ऐसे तोड़ ना सके तो इस आपाउट प्थे तो इस तो अबाउट ने तो इस बाउट जी वे तो कोई बीड़ी पर इंडिया है है एकी मतलब वह लेवल वह लेवल वह लेटी का एक ही है है आजिए यह ज़ब बन कर देए